ये One sided love story है एक चाइनीज लड़की युन और एक जापानीज लड़के शॉन की। Welcome to my channel Hana's movie land. Channel पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। तो ये है युन जो अपनी मम्मी के साथ शंघाई में एक पुराने से घर में रहती है, जहां ग्राउंड फ्लोर में उनकी एक छोटी सी शॉप है और ऊपर दो रूम्स हैं, जिसमें से एक रूम युन की मम्मी ने शॉन को रेंट पर दिया था। शॉन एक बहुत ही हार्डवर्किंग लड़का था जो जापान से आया था और उसे चाइनीज़ नहीं आती थी, वो इंग्लिश में बात करता था। शॉन पहली बार शंघाई आया था। युन अपने शॉप में रहती और पढ़ाई करती और शॉन हमेशा आते जाते उसे मिलता और युन उसे चाइनीज़ समझने में हेल्प करती। शॉन को एक रेस्टोरेंट में पार्ट टाइम जॉब मिल गया, जहां के ओनर को जापानीज आती थी। युन हमेशा शॉन की हेल्प करती और आते जाते वक्त उसे देखा करती। एक दिन शॉन युन से वहां का प्रॉपर एड्रेस देने के लिए कहता है, जिसे वो अपने हाथ पर लिखती है। तब शॉन कहता है कि मेरी गर्लफ्रेंड इस एड्रेस पर लेटर भेजेगी, अगर तुम्हें कोई लेटर मिले तो प्लीज़ मुझे दे देना। तब युन कहती है ओके मैं दे दूंगी, और शॉन अपनी गर्लफ्रेंड को एड्रेस सेंड करता है। यहाँ शॉन अपनी गर्लफ्रेंड के लेटर का वेट कर रहा था। तब वो ओनर से पूछता है कि जापान से चाइना लेटर आने में कितना टाइम लगता है। तब वो ओनर कहता है कि दो से तीन दिन लग जाते हैं। तब ये सुनकर शॉन सैड हो जाता है, क्योंकि काफ़ी दिन हो गए थे पर उसकी गर्लफ्रेंड का ना ही फ़ोन ना ही कोई लेटर आया था। यहाँ शाम को युन अपने सूखे हुए कपड़े निकाल रही थी कि तब शॉन घर आते ही युन से लेटर के बारे में पूछता है। तब युन कहती है कि अब तक तो कोई लेटर नहीं आया। और नेक्स्ट डे पोस्टमैन शॉन के लिए एक पार्सल लेकर आता है और युन को देता है। पहले तो युन उस पार्सल को ओपन करने की सोचती है, पर वो ऐसा नहीं करती और सीधे शॉन के पास आ जाती है। वो पार्सल देखकर शॉन बहुत खुश हो जाता है और तब वो उसे ओपन करता है। तब युन शॉन को ही देख रही थी, लेकिन लेटर पढ़ने पर शॉन का मूड चेंज हो जाता है। तब भी युन शॉन को ही देख रही थी। तब वो उससे पूछती है कि तुम्हारी गर्लफ्रेंड कैसी दिखती है। तब शॉन कहता है कि मेरी गर्लफ्रेंड की नाक उसकी तरह है और चेहरा इस लड़की की तरह और आंखें उसकी तरह और बाल इसकी तरह, उसके बाल कर्ली है।
यहाँ शाम को लेटर तो आ चुका था, लेकिन शॉन का मूड कुछ ठीक नहीं था। तब वो अपना गुस्सा साइकिल पर निकाल रहा था। तब युन भी उसे देख रही थी। नेक्स्ट डे युन अपने बालों को कर्ल करवाती है और शॉन के सामने आती है, पर वो उसे कुछ खास नोटिस नहीं करता। वो अपनी साइकिल क्लीन कर रहा था। तो युन अंदर चली जाती है। तब उसकी मम्मी उसे देख लेती है और उसे डांटती है कि ये तुमने अपने बालों का क्या हाल किया है, तुम एक पूडल की तरह लग रही हो। और उसे बिठाकर उसके बाल स्ट्रेटन करती है। युन को बहुत डांट पड़ रही थी और वो भी शॉन के सामने। उसके लिए ये बहुत एम्बैरेसिंग था और शॉन ये सब देख रहा था। तब शाम को वो रेस्टोरेंट जाती है। तब शॉन उसे कहता है कि तुम पर स्ट्रेट हेयर ज़्यादा सूट करते हैं, पर फिर भी वो सैड थी। नेक्स्ट डे मॉर्निंग में जब यून उठकर बाहर आती है तब वो देखती है कि पेपर के छोटे छोटे टुकड़े सामने गिरे थे। जब वो ध्यान से देखती है तब उसे पता चलता है कि एक्चुअली शॉन ने रात को अपनी गर्लफ्रेंड के लेटर को फाड़ कर फेंक दिया था। वो उन सारे पीसेस को जमा करती है और जॉइंट करती है। तब वो देखती है कि लेटर जापानीज में लिखा था, इसलिए वो चाइनीज में उसे ट्रांसलेट करने की कोशिश करती है और कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड्स को शॉन से पूछती है। तब शॉन उसे वो चाइनीज में ट्रांसलेट करता है और पूछता है कि ये किस लिए। तब यून कहती है कि मैं एक जापानीज सॉन्ग सीख रही हूँ। और फाइनली कुछ दिनों बाद वो उस लेटर को ट्रांसलेट कर लेती है जिसमें शॉन की गर्लफ्रेंड ने लिखा था कि मैं अब स्पेन में हूँ। I am so sorry कि मैं तुम्हें इस तरह से लेटर लिख रही हूँ। मैंने हम दोनों के बारे में बहुत सोचा, पर तुम सिर्फ अपने ड्रीम्स के बारे में बात करते हो, लेकिन मेरे ड्रीम्स अलग है। मैं अपनी लाइफ जीना चाहती हूँ। I am sorry कि ब्रेकअप का डिसीजन मैं अकेले ले रही हूँ। I am really sorry. इसलिए ये लेटर पढ़कर शॉन काफ़ी उदास था। ये लेटर देखकर युन भी शॉन के लिए काफ़ी सैड हो जाती है। वो सोचती है कि उसकी गर्लफ्रेंड उसके साथ ऐसा कैसे कर सकती है। कुछ हफ्तों बाद युन की मम्मी उसे बताती है कि शॉन वापस जापान जा रहा है। यहाँ शॉन टैक्सी में अपना लगेज रख रहा था कि तब युन एक लास्ट टाइम उससे मिलने आती है और शॉन से पूछती है कि तुम वापस कब आओगे। तब वो कहता है I hope मैं जल्दी आ सकूं।
तब शॉन उसे चाइनीज में गुड बाय कहता है और युन भी उसे जापानीज में गुड बाय कहती है। और तब वो जा रहा होता है कि युन कहती है तकेरो। तब शॉन पूछता है क्या? तब युन कहती है तकेरो एक स्पेनिश वर्ड है जिसका मतलब है गुड बाय। तब शॉन कहता है ओ अच्छा, तकेरो। और जाते वक्त युन को बार बार स्पेनिश में तकेरो कहता है। और युन शॉन को जाते हुए बस देखती रह जाती है। उसके जाने के बाद भी युन काफ़ी टाइम तक वहीं खड़ी थी। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि कुछ साल बाद शॉन वापस शंघाई आता है और सीधे रेस्टोरेंट ओनर से मिलने जाता है। तब शॉन कहता है कि शंघाई काफ़ी चेंज हो गया है और आपका बिजनेस भी अच्छा चल रहा है। तब ओनर उसे कहता है कि ये स्टूडेंट्स स्पेन से आए हैं और कल वो लोग स्पेन वापस जा रहे हैं। और तब वो स्टूडेंट्स सामने से जा रहे होते हैं कि शॉन उन्हें कहता है हे तकेरो। ये सुनकर वो स्टूडेंट्स उस पर ज़ोर ज़ोर से हंसने लगते हैं और शॉन से पूछते हैं क्या तुम मजाक कर रहे हो? तब शॉन कहता है आ, मैं आपको गुड बाय कह रहा था। फिर भी वो सब उस पर हंसकर चले जाते हैं। तब ओनर शॉन से कहता है कि तुमसे गलती हुई है, तकेरो का मतलब गुड बाय नहीं, तकेरो का मतलब है I love you. ये सुनकर शॉन शॉक्ड रह जाता है। तब उसे पता चलता है एक्चुअली युन शॉन को काफ़ी लाइक करती थी, वो उसकी बहुत हेल्प करती थी, उसके लिए खाना लेकर आती थी, उसे हमेशा देखते रहती थी, वो उससे बहुत प्यार करती थी, पर शॉन ने कभी नोटिस ही नहीं किया। और उस दिन जाते वक्त युन ने उसे स्पेनिश में गुड बाय नहीं I love you कहा था। वो सीधे युन के घर जाता है, पर उन सारे पुराने घरों को तोड़ दिया गया था। वहां अब कोई नहीं था। वो लोग कहाँ गए किसी को कुछ नहीं पता। और वो दोनों एक दूसरे से वापस कभी नहीं मिल पाते। I hope आपको ये मूवी पसंद आई हो। Please subscribe for more videos.